हमारे साथ संदीप जुड़ गए हैं। संदीप, बताइए, एनडीए की आज हो सक, कल हो सकता है कि शपथ ग्रहण हो, मंत्रियों का भी पोर्टफोलियो उनको मिल जाए तो बड़ा दिन जिसमें झारखंड की भी भूमिका अहम मानी जा रही है, एजेएसयू को भी माना जा रहा है कि उनको भी मंत्रालय मिलेगा और झारखंड के जो बीजेपी के नेता हैं उनको भी मंत्रिमंडल मिल सकता है, तो क्या कहेंगे?
ये तीसरी बार कह सकते हैं प्रधानमंत्री के रूप में Narendra Modi एक बार शपथ कर लेंगे। हालांकि यदि झारखंड की बात की जाए तो झारखंड से भी इस बार भी उम्मीद लोग जता रहे हैं कि इस बार केंद्र नेतृत्व में उनको भी जगह मिले।
जी
हालांकि यदि एनडीए की बात करें तो एनडीए के जो घटक दल हैं आजसू, और आजसू के भी जो प्रत्याशी रहे थे गिरिडीह लोकसभा क्षेत्र से चंद्र प्रकाश चौधरी, वे एक बार फिर से इस बार जीत दर्ज किए हैं और कहीं ना कहीं आजसू भी या क्या उम्मीद लगा रही है कि शायद उनको भी इस केंद्रीय मंत्रिमंडल में जगह मिल सके। हालांकि इसके अलावे कई ऐसे लोकसभा क्षेत्र हैं जहां यदि चौदह में से बात करें तो आठ में बीजेपी ने फतेह हासिल की थी, वहीं एक सीट पे जो उनके घटक दल हैं आजसू ने गिरिडीह से इस बार जीत सुनिश्चित की थी। तो टोटल यदि बात करें तो चौदह में से जो नौ लोकसभा क्षेत्र है वहां पे कम जो एनडीए गठबंधन है उन्होंने अपना परचम लहराया है। और जैसे पिछले कैबिनेट की बात करें तो पिछले कैबिनेट में झारखंड से दो जो लोकसभा सांसद थे उनको वहां पे नेतृत्व करने यानी फिर मंत्रिमंडल में जगह मिली थी। हालांकि एक सीट इस बार जो अर्जुन मुंडा का था वो खाली हो गया है क्योंकि इस बार वो खूंटी से पराजित हुए हैं। हालांकि देखना होगा कि क्या इस बार जो आजसू जो घटक दल हैं उनके जो नेता हैं चंद्र प्रकाश चौधरी जो सांसद बने हैं गिरिडीह से, और पिछले बार भी यदि बात करें तो वहां का जो प्रतिनिधित्व था वो चंद्र प्रकाश चौधरी ही कर रहे थे और एक बार पार्टी ने फिर उन पर भरोसा जताया था और उस भरोसे पर चंद्र प्रकाश चौधरी खरे उतरे हैं और एक बार फिर से उन्होंने इस बार जीत सुनिश्चित की है।
जी
तो ऐसे में कयास लगाए जा रहे थे कि संभवतः इस बार आजसू को भी इस केंद्रीय मंत्रिमंडल में जगह मिल सकती है। हालांकि इसके अलावे बात करें तो कई ऐसे कद्दावर नेता हैं, चाहे इससे पूर्व के मंत्रिमंडल की बात करें तो जो कोडरमा से सांसद थी अन्नपूर्णा देवी, अन्नपूर्णा देवी को भी पिछले बार केंद्रीय कैबिनेट में जगह मिली थी और इस बार देखना होगा कि क्या उसे फिर से रिपीट किया जाता है या फिर मंत्रिमंडल में उनको जगह मिलती है या नहीं।
जी
इसके अलावे यदि कई अन्य जो नेताओं की बात करें जो इस बार जीत के लोकसभा पहुंचने का काम किए हैं, तो ऐसे में उम्मीद उनको भी है कि इस बार का जो मंत्रिमंडल विस्तार होगा तो झारखंड से इन नेताओं को वहां एक जिम्मेवारी मिल सकती है। हालांकि अब देखना होगा, कल का दिन खास है क्योंकि कल प्रधानमंत्री के रूप में Narendra Modi तीसरी बार शपथ लेंगे और उनके शपथ ग्रहण के साथ साथ कई मंत्रिमंडल के जो मंत्री होंगे उनके भी शपथ ग्रहण समारोह कल हो सकता है। और ऐसे में इस कयास पे झारखंड के जो नेता हैं या फिर जो कार्यकर्ता हैं उम्मीद लगाए हुए हैं कि इस बार भी झारखंड से जो नेता हैं उनको केंद्रीय कैबिनेट में जगह मिले। जी।
जी, तो निशिकांत दुबे, अगर संजय सेठ और विद्युत वरुण महतो की बात करें हम संदीप, तो भारतीय जनता पार्टी के भी कई ऐसे नेता हैं जिनका स्ट्राइक रेट जबरदस्त गया है, तो क्या उनसे भी ये कहा जा सकता है उनके बारे में कि मंत्रिमंडल में उनको जगह मिलेगी जिससे झारखंड का प्रतिनिधित्व मंत्रिमंडल में बढ़ेगा?
जी, अभी तक यदि झारखंड की बात करें तो मंत्रिमंडल में किनको जगह मिलेगी इसके पत्ते नहीं खुले हैं, पर जो कयास है वो लगाए जा रहे हैं, क्योंकि कई ऐसे चेहरे हैं, चाहे निशिकांत की बात करें, गोड्डा से पिछले बार भी वे सांसद रहे हैं। यदि Ranchi सीट की बात करें तो Ranchi में फिर से एक बार संजय सेठ ने आज जीत दर्ज की है। लगभग डेढ़ लाख जो एक, एक लाख इक्कीस हजार वोटों से उन्होंने जो यशस्विनी सहाय है, जो इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी थे, उनको पराजित किया है। वहीं तीसरे ऐसे जो नेता हैं विद्युत वरण महतो की बात करें तो वे जमशेदपुर से जो जेएमएम के समीर मोहंती थे उनको पराजित किया और एक लंबा कह सकते हैं जो आंकड़ा था उन आंकड़ों को छूते हुए इन्होंने जीत दर्ज की है।
जी।
तो ऐसे में यहाँ जरूर कयास लगाए जा रहे हैं। चाहे यदि पलामू की बात करें तो बीडी राम पिछले बार भी काफी अधिक मार्जिन से वहां पे जीते थे और इस बार भी पार्टी ने उन पर भरोसा जताया था और उस भरोसे पे वे भी खरा उतरे हैं। तो कहीं ना कहीं कई ऐसे बड़े चेहरे हैं जिन्होंने पिछले बार भी जीत दर्ज की है और इस बार भी पार्टी ने उनको मौका दिया था और पार्टी के जो कह सकते हैं जो उनकी विश्वास पर वे खरे उतरे हैं। तो ऐसे में उम्मीद सभी की है कि इस बार आखिर किन किन लोगों को केंद्रीय कैबिनेट में जगह मिलती है।
जी।
हालांकि इस बार जिस तरह की उम्मीद लोग लगाए हुए हैं झारखंड वासी की केंद्रीय कैबिनेट में यदि इन लोगों को अधिक से अधिक यदि हिस्सेदारी मिलती है तो कहीं ना कहीं झारखंड का इसमें भला जरूर होगा, क्योंकि झारखंड के विकास में इन सांसदों की भूमिका एक अहम मानी जाएगी, क्योंकि यदि के, केंद्र की योजनाओं को वे धरातल तक, राज्य तक ले पाते हैं और जो जन जन है उन तक उन योजनाओं को पहुंचा पाते हैं तो इससे बड़ी बात झारखंड के लिए नहीं होगी।
जी।
यही वजह है कि सबकी निगाहें अब कल तक टिकी है। कल मंत्रिमंडल का विस्तार भी होना है और प्रधानमंत्री Narendra Modi तीसरी बार शपथ ग्रहण भी ले रहे हैं। तो देखना होगा कि झारखंड से कितने नेताओं की जो उम्मीद है वह खरा उतर पाती है।
जी।
जी।
जो संदीप, एक बात और बताएं कि जिस तरह से विपक्ष में पिछले बार दो ही सीटें थीं, इस बार पांच सीटें हैं झारखंड से विपक्ष में, यानी कि झारखंड में अगर कुछ ऐसी बातें होती हैं जो विपक्ष के नजर में आएंगी कि इनको सरकार को इन पे ध्यान देना चाहिए, तो अगर हम ये कहें कि विपक्ष में भी प्रतिनिधित्व बढ़ा है झारखंड का और ये कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी के लिए, लोकतंत्र के लिए सकारात्मक होता है, क्या कहेंगे आप?
आ, सही कहा कि क्योंकि इस बार यदि बात करें तो पिछले बार के जो लोकसभा चुनाव थे उसमें जो इंडिया गठबंधन की जो टीम थी उन्होंने चौदह में से बारह सीटों पर जीत सुनिश्चित की थी और मात्र एक सीट जेएमएम को मिला था और एक सीट कांग्रेस को मिला था। पर इस बार जो संख्या है वो डबल हुई है। जहां बीजेपी के सीट घटे हैं वहीं जेएमएम कांग्रेस की बात करें तो उनकी सीट बढ़ी है। और खास बात यह है कि यदि झारखंड की बात की जाए तो आदिवासी बहुल राज्य है और यही वजह है कि जो पिछली बार प्रदेश अध्यक्ष बीजेपी का बाबूलाल मरांडी को बनाया गया था ताकि जो आदिवासी बहुल इलाके हैं वहां पे उनका वर्चस्व बीजेपी का बढ़ सके, पर इस बार उसके विपरीत देखने को मिला है। पांच ऐसे लोकसभा क्षेत्र हैं जहां कदावर नेताओं की बीजेपी के जो प्रत्याशी थे उनकी हार हुई है और ऐसे में जो जिम्मेदारी बाबूलाल मरांडी को दी गई थी, प्रदेश अध्यक्ष उनको बनाया गया था ताकि उन क्षेत्रों पे जो आदिवासी बहुल इलाके हैं वहां पे जो इनका जो पैठ है वह अधिक हो सके, पर इन जगहों पर देखा गया कि उल्टा यानी विपरीत रिएक्शन हुआ है और उन सीटों पर चाहे अर्जुन मुंडा की बात करें या फिर आ, समीर उरांव की बात करें लोहरदगा से जो बड़े नेता थे, या फिर जो चाईबासा सीट पे गीता कोड़ा को कांग्रेस से तोड़ के लाया गया था और गीता कोड़ा को भी हार का सामना करना पड़ा।
जी
दूसरी तरफ यदि दुमका की बात करें तो दुमका में भी सीता सोरेन को हार का सामना करना पड़ा है।
जी
तो ऐसे पांच लोकसभा सीट है या फिर राजमहल की बात करें तो इन पांच लोकसभा सीटों पे बीजेपी को कहीं ना कहीं नुकसान का सामना करना पड़ा है और ये पांचों सीट कहीं ना कहीं आदिवासी बहुल जो लोकसभा क्षेत्र था और इस बार इंडी गठबंधन को इनका समर्थन मिला है।
जी जी
रही वजह है कि इन सीटों पे इंडी गठबंधन ने जीत दर्ज की है, वहीं बीजेपी को इन पांच लोकसभा में नुकसान का सामना करना पड़ा है। और आगे लोकसभा के बाद अब विधानसभा का चुनाव होना है, तो ऐसे में दोनों ही पार्टियां अब यह तय जरूर करेगी कि विधानसभा में ऐसे जो चुनाव, विधानसभा का चुनाव जो होना है उसमें कैसे पार्टी को मुनाफा फायदा हो और उसको लेके भी अब।
जी जी संदीप जी तो कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं संदीप कि इस बार जो मंत्रिमंडल में जगह मिलेगी उसका असर आने वाले विधानसभा चुनाव पर भी होगा और भारतीय जनता पार्टी की जो पैठ आदिवासी क्षेत्रों में देखने को कम मिली इस बार, वो मंत्रिमंडल से या विधानसभा में होने वाले चुनावों से सुधारने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका शुक्रिया।